Hello YouTube family, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे 4K subscribe पूरे होने के लिए। मेरा दूसरा चैनल है सुदेश की रसोई, आप उसे भी ऐसे ही प्यार देते रहना, उसे भी जाकर देख लेना। और
आज हम बनाएंगे बची हुई सब्जी से एक नई रेसिपी वीडियो। तो इस बची हुई सब्जी से हम बनाएंगे पराठा। तो पराठा बनाने के लिए यहाँ पर देखिए आटा लिया है मैंने थोड़ा सा और इसमें 4 चम्मच डाले हैं बेसन। तो अक्सर क्या होता है कि सर्दियों के टाइम में सब्जी बच जाती है और सर्दियों में सब्जी है जो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। जैसे सुबह को बनाया और शाम को यूज कर लिया, तो ये सब्जी है जो मेरी शाम की है और मैं सुबह ये वीडियो तैयार कर रही हूँ और ये पराठा बना रही हूँ। तो इसमें डाला मैंने थोड़ा सा अजवाइन और नमक डालेंगे स्वाद के हिसाब से, जितना आटा है उतना नमक डाल लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक मुलायम सा आटा लगाएंगे। जैसा पराठा बनाते हैं हम, आलू का बनाते हैं, मूली का, गोभी का, जो भी पराठा बनाते हैं स्टफिंग भरकर उस तरीके का ही मीडियम आटा गूंद लेंगे ये। और ऐसी बची हुई सब्जी से आप परफेक्ट तरीके से पराठा है जो बनाकर खा सकते हैं, बिल्कुल भी झंझट नहीं है। आप इसे 10 के मिनट के अंदर बनाकर खा सकते हैं। या आपको सब्जी खाने का मन नहीं है तो आप इस तरीके से सूखी सब्जी का, कोई भी सूखी सब्जी है उसका पराठा बनाकर खा सकते हैं। तो ये पहले तो मैंने आटा लगा लिया है, ये देखिए, तो मुलायम सा ही आटा लगाया मैंने, आप देख सकते हैं। तो आटा है जो अच्छी तरीके से गूंद लेना है, मसल मसल कर आटा अच्छे से तैयार कर लेना है। और इसमें मैंने आटा गूंद लिया है। तो बाद में क्या करेंगे, आटा गूंदने पर इसमें लगा देंगे ऊपर से थोड़ा सा ऑयल और 10 मिनट रेस्ट पर रखेंगे आटा, ताकि अच्छे से सेट हो जाए। तो तब तक ये जो सब्जी रखी हुई है ना, इसको थोड़ा सा बारीक कर लेते हैं। जैसा पराठा भरकर बनाते हैं उसी तरीके से इसको तैयार कर लेंगे। तो मैंने लिया है एक ये बड़े साइज़ का चम्मच, तो चमचा इससे इस तरीके से बारीक कर लेंगे। ये गोभी आलू की सब्जी है, तो इस पराठे में टेस्ट है जो गोभी के पराठे का आएगा, क्योंकि इसमें आलू भी है मिक्स।
जूम करे पीछे वीडियो की क्वालिटी
तो सब्जी है जो इस तरीके से मैंने बारीक कर ली है। अब इसमें एक छोटे साइज़ का प्याज डाला है मैंने, बारीक कटी हुई 2 हरी मिर्ची, हरा धनिया पत्ती। तो ऊपर से थोड़ा थोड़ा मसाला और डाल लेते हैं, वैसे तो सब्जी में है सभी मसाले। तो पराठे बना रहे हैं, थोड़े चटपटे से ही अच्छे लगते हैं पराठे। तो इसमें डालेंगे हींग 2 पिंच के करीब
नमक तो पहले सब्जी में बना सके।
और थोड़ा सा नमक ऐड किया है मैंने, ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि सब्जी में भी है नमक। और थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च डाली है, पीसी हुई लाल मिर्च चाहिए सॉरी, और थोड़ा सा धनिया पाउडर। तो बस इन्हीं मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे सब्जी के अंदर, सब्जी की स्टफिंग के अंदर। तो बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेना है। और आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो नीचे लाइक का बटन है, वीडियो को लाइक करना, और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो गोभी आलू की सब्ज़ी की स्टफिंग बनकर तैयार है।
तो
और क्या करेंगे, अब आटा है जो उसकी लोइयाँ बनाते हैं तो उसको एक बार अच्छे से सेट कर लेंगे। तो आटा है जो अच्छे से सेट कर लिया है मैंने, और इस तरीके से देखिए इसकी एक बड़ी सी लोई बनाएंगे, जैसा पराठा बनाते हैं, जितना बड़ा आपको पराठा बनाना है उस तरीके से। और थोड़ा सा बेलेंगे और इसमें 2 से 1.5 चम्मच मैंने स्टफिंग भरा है और इस तरीके से एक प्लेट के बाद प्लेट डालकर इसको फोल्ड कर दिया है।
आप तो आएंगे, आप को तो
और इस तरीके इसको थोड़ा सा दबाएंगे और इसको बेल लेंगे। तो ये हल्का सा इस तरीके से फट रहा था, क्योंकि गोभी में थोड़ा सा मॉइस्चर रहता है सब्जी में, इस वजह से ये पराठे हैं जो फट रहे हैं। तो मैंने क्या किया है कि इसके ऊपर थोड़ा सा मैंने आटा लगा दिया था जिधर जहाँ से ये फटा था, और पराठा बिल्कुल अच्छे अच्छे से बनकर तैयार हो गया। सेम इसी तरीके से दूसरा पराठा बेल लिया है मैंने। तो सब्जी के पराठे हैं ना थोड़े बहुत इस तरीके से फट जाते हैं, लेकिन दिक्कत वाली कोई बात नहीं है, पराठे बहुत ही टेस्टी बनेंगे। और स्पेशल हम पराठे बनाते हैं ना तो उसका है जो पानी हम निचोड़ देते हैं, और ये तो सब्जी है इसलिए इसमें पानी तो थोड़ा बहुत रहता ही है, इस वजह से ये पराठे हल्के फुल्के फट जाते हैं। लेकिन सभी पराठे हैं जो एकदम अच्छे से बनाए हैं मैंने, 4 से 5 पराठे बनकर तैयार हो गए हैं। थोड़ा थोड़ा क्लिप दिखाया है मैंने। और ऊपर से इनके ऊपर मैंने घी लगाया है देसी, आप चाहे तो तेल या अपने घर में जो भी यूज करते हैं पराठा बनाने में उसका यूज कर सकते हैं। इस वजह से ये इतना धुआं निकल रहा है, क्योंकि देसी घी में पराठे बनाते हैं ना तो इस तरीके से ये धुआं निकलता ही है। तो आप भी इस तरीके से कोई भी सूखी सब्जी का पराठा एक बार ज़रूर से बनाकर खाना। आलू गाजर की सब्जी का बना सकते हैं, गोभी आलू या बंद गोभी की सब्जी का बना सकते हैं इस तरीके से पराठा। तो बिल्कुल आसान है, बिल्कुल भी झंझट नहीं है इसमें। ये देखिए कितनी आसानी से पराठे बनकर तैयार हो रहे हैं। और ये देखिए ये पराठा तो कितना फूला फूला बना है एकदम। तो आप इसे दही से या अपनी मनपसंद चटनी या किसी भी चीज़ के साथ आपको पराठे अच्छे लगते हैं उसी के साथ खा सकते हैं। और ये देखिए मैंने 5 से 7 पराठे बनाए हैं। और फिर से रिक्वेस्ट, आपने वीडियो लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक करना, जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना। Thank you.